नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो एक बार सभी क्या है, शेयर कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें। आज हम आपके लिए जो RAJASTHAN LIBRARIAN GRADE 3 एक इम्पोर्टेंट छोटा सा टॉपिक है आपके लिए, इसमें जो आपके कई क्वेश्चन है ज़रूर पूछा जाएगा। इसमें जो आपकी सीसी है, कोलन क्लासिफिकेशन है, उसमें जो मुख्य वर्गों को किस प्रकार विभाजित किया जाता है, इसमें कई बार है वो सभी आप क्या है कंफ्यूजन है इसमें। तो इसी को लेकर हम आज ये आपके लिए छोटा सा वीडियो लेकर आए हैं। इसमें आपको पूर्ण रूप से जो आपके सीसी का जो मुख्य वर्गों का क्रम है वो आपको बताया जाएगा। इसमें सबसे पहले बात करते हैं तो इसको त्रिभुज के माध्यम से इसके क्रम को समझा जाएगा। सबसे पहले हम यहाँ पर आपकी बात कर लेते हैं तो ये आपके जो ये जो एन से एस है और ए से एम दो भागों में से विभाजित किया गया है और टी से जेड भी किया गया है। तो ये आपका इधर आएगा भी एन से जो एस है वो यहाँ पर विभाजित किया गया है और ए से एम तक है आपके साइंस में इस तरफ है और ह्यूमैनिटीज़ आपकी एन से एस तक और सोशल साइंस आपकी टी से जेड तक जो आपकी है वो आपकी सोशल साइंस है। तो ए से एम तक आपकी साइंस हो गई, एन से एस तक आपकी ह्यूमैनिटीज़ और टी से जेड आपकी क्या हो गई, सोशल साइंस। सबसे ऊपर इसमें जो आपके चिन्ह रखा जाता है और इससे संबंधित आपका कई बार जो क्वेश्चन है वो पूछा जा चुका है, वो आपका डेल्टा चिन्ह है, जिसको क्या है भी सबसे ऊपर है के क्रम में त्रिभुज में सबसे ऊपर है रखा जाता है, किसे, डेल्टा को। ये क्वेश्चन भी आपका बार बार कई बार आ चुका है। मुख्य वर्गों की बात करें तो इस तरफ आपके ए से एम तक दिए गए हैं और यहाँ पर आपके एन से जेड तक है। एन से जेड तक वाले आपके दो भागों में हैं, ह्यूमैनिटीज़ में दिए गए आपके एन से एस तक और टी से जेड आपके क्या है, सोशल साइंसेज है। तो बात कर लेते हैं एक बार इनकी। सबसे पहले बात करें तो सबसे नीचे आपका जो दिया गया है यहाँ पर वो आपका होगा साइंसेज, ए दिया गया आपका साइंसेज जनरल साइंस के लिए, उसके बाद बी है आपका मैथमेटिक्स के लिए, सी आपका फिजिक्स के लिए, डी है आपका इंजीनियरिंग के लिए और ई आपका केमिस्ट्री के लिए, टेक्नोलॉजी के लिए एफ, बायोलॉजी के लिए जी और जियोलॉजी के लिए आपका एच है, बॉटनी के लिए आई और जे आपका एग्रीकल्चर के लिए यूज किया गया है। तो ये यहाँ पर जो मुख्य वर्ग है उनको आपके ए से एम तक विभाजित किया गया है। जे के बाद बात करें आगे तो आगे आपके जो के है वो जूलॉजी और एल मेडिसिन और एम आपके यूजफुल आर्ट्स। एम से संबंधित आपका कई बार क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एम ए किस मुख्य वर्ग के लिए यूज किया जाएगा, तो वो आपका यूजफुल आर्ट्स है। किस विषय के लिए यूज किया जाएगा, तो वो आपका यूजफुल आर्ट्स है। इसी प्रकार इन सभी से संबंधित आपके क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। और जो सबसे अधिक बार जो क्वेश्चन आपका पूछा जाता है वो आपका डेल्टा से संबंधित पूछा जाता है, तो डेल्टा आपका सबसे ऊपर रखा जाता है। इसके अलावा जो ये आपके ए से एम तक दिए गए हैं, साइंसेज दिया गया है। इसके अलावा जो एन से एस तक दी गई है आपकी ह्यूमैनिटीज़, और टी से जेड आपकी सोशल साइंस। इससे संबंधित आपके एक क्वेश्चन आ सकता है। इसके अलावा जो हम बात करें इस पार्ट की ह्यूमैनिटीज़ के आपके जो एन से एस तक विभाजित किया गया है, तो इसमें एन आपका फाइन आर्ट हो गया। इसके अलावा भी आपका जो एक क्वेश्चन और है वो थोड़ा ध्यान में आ गया, इसलिए बता रहा हूँ आपको। एम और एन के बीच किसे रखा जाता है, तो वो भी आपका क्या होगा अभी डेल्टा होगा। सबसे ऊपर डेल्टा, एम और एन मुख्य वर्गों के बीच तो आपके डेल्टा। तो ये आपको विशेष तौर पर याद रखना है अभी। तो एन से एस तक बात करें तो आपके एन फाइन आर्ट है और ओ आपका लिटरेचर, पी आपका लैंग्वेज के लिए, क्यू आपका रिलीजन है, आर आपका फिलोसॉफी और एस आपका साइकोलॉजी। तो ये आपका एन से एस तक आपका जो ह्यूमैनिटीज़ है उसे बांटा गया है। इसके अलावा नीचे बात करें हम टी से जेड की, जो आपके क्या है सोशल साइंस है। टी से जेड आपका क्या है अभी सोशल साइंस। तो टी आपका एजुकेशन है, यू आपके जियोग्राफी के लिए, वी आपकी हिस्ट्री और डब्ल्यू आपका पॉलिटिकल साइंस, एक्स आपका इकोनॉमिक्स और वाई आपका साइकोलॉजी और जेड आपके लॉ के लिए। तो इस प्रकार से आप इस प्रकार से ये जो सीसी के कोलन क्लासिफिकेशन के जो मुख्य वर्ग हैं उनको विभाजित किया गया है और इनसे संबंधित आपका एग्जाम में क्वेश्चन अवश्य पूछा जाएगा, तो इसे विशेष तौर पर आप ध्यान से देख ले भी। एक बार फिर से आपको बता देता हूँ कि जो आपका ए से एम तक है वो बांटा गया है और एम से आपके एन के मध्य जो रखा गया है वो आपके क्या है अभी एक तो आपका क्या है, ए से एम है भाई, ए से एम में आपको साइंस रखी गई है। इसके अलावा जो ह्यूमैनिटीज़ है आपकी, वो आपकी क्या है भाई, एन से लेकर एस तक। इसके बाद नीचे आपकी जो टी से जेड है वो आपका दिया गया है सोशल साइंस के लिए। इसके अलावा बात करें इसकी इम्पोर्टेंट की, तो एक आपके यहाँ पर सबसे ऊपर है डेल्टा होगा चिन्ह, तो ये क्वेश्चन आता है आपका कई बार, सबसे ऊपर कौन सा किस चिन्ह का जो रखा जाता है, तो ये डेल्टा होगा। इसके अलावा जो एम और एन है, मुख्य वर्ग एम और एन के मध्य, तो वो भी आपके कौन सा होगा भी डेल्टा होगा। तो ये इम्पोर्टेंट है अभी आपके लिए। सीसी के जो मुख्य वर्ग हैं इनको एक बार आप ध्यान से देख लें। तो यही हमारी आज की छोटी सी एक क्लास थी जिनमें आपके सीसी के मुख्य वर्ग आपको बताए गए हैं, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से। धन्यवाद भाई।